एक कहावत है अंग्रेजी की कि मौसम पे आप कभी भी बात कर सकते हैं और किसी से भी कर सकते हैं, वहीं से बात शुरू हो जाएगी, अनजान आदमी से भी।
हाँ, कभी भी शुरू वही वहीं से बड़ी गर्मी पड़ रही रविंदर जी बड़ी गर्मी पड़ रही
बड़ी गर्मी पड़ रही है, बड़ी सर्दी पड़ रही है, देखो बरसात हो रही है।
है।
तो इससे एक आपका एक बातचीत का मुद्दा बन जाता है।
मुद्दा बनता है।
लेकिन लोग इस पे बात नहीं करते हैं। लोग कहेंगे कि मूल्य जो है ईद मना रहे हैं। <laughs> बताइए भाई, ईद आ गई तो मना रहे हैं तो तुम्हें क्या चिंता है।
<laughs> अजान।
लोगों ने सिलेंडर भरवाना बंद कर दिया है। अब वो क्या करते हैं, लकड़ी बीन लेते हैं, रद्दी जला लेते हैं, खाना बना लेते हैं। और देश में यह हाल हो गया है कि एक कहावत है कि पत्थर बांधकर पेट पर सोना। हिटलर जो काम नहीं कर पाया वो 101 साल बाद modi जी ने हिंदुस्तान में कर दिया। आज तक के हिंदुस्तान में डॉलर जो है सतहत्तर रुपये बयालीस पैसे नहीं हुआ, ये modi जी ने किया है। और इसके लिए modi जी को, देश के लोगों को खड़े होकर जो है कहना चाहिए सब चंगा सी, सब चंगा सी, सब चंगा सी, हम नंगा सी। तो modi सरकार ने हमें आदिम युग में ले जाने में पूरी कोई कसर नहीं छोड़ी है।
दोस्तों आदाब है, मैं अनीस अहमद खान Hind Voice से आपसे मुखातिब हूँ। मेरे साथ है Ravinder kumar जी। Ravinder kumar जी आपका बहुत बहुत स्वागत है। Ravinder kumar जी, सब चीज़ बढ़ रही है देश में, हर चीज़ बढ़ रही है। हालांकि modi जी ने विदेशों में जाके कहा कि देखिए इंटरनेट हमारे यहाँ कितना सस्ता है, तालियां बजी, एक रुपये का इंटरनेट है, सबसे दुनिया में सबसे सस्ता इंटरनेट है। और जब उनसे पूछा गया, जब पत्रकारों को अंदर नहीं घुसने दिया उनके गोदी मीडिया को, तो उनने शिकायत की बाहर निकले, वो हमें अंदर आने नहीं दिया गया। तो उन्होंने ओ my God कहा, ओ my God ऐसा हो गया, मैं पूछूंगा अंदर जाके, इस तरीके से अपना वो दे के गए। लेकिन सब चीज़ हो गई, महंगाई भी नहीं बढ़ बढ़ रही है, बिल्कुल नहीं बढ़ रही है। सिलेंडर एक हज़ार रुपये का हो गया, वो आप देख रहे हैं। और आप इसके बारे में क्या कि बढ़ी है महंगाई कि नहीं बढ़ी, ज़रा आप अपने अंदाज में बताइए।
आपने अभी जिक्र किया कि modi जी बोले ओ my God,
<laughs>
और गॉड का अगर आप गॉड के लिए शब्द लिखते हैं जी ओ डी, और इसको उल्टा कर देते तो वो ज़्यादा डी ओ जी डॉग।
जी जी गो
तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि modi जी ये नहीं कह रहे थे ओ my God, वो कह रहे थे ओ माई डॉग्स।
अच्छा।
आप बाहर खड़े थे, आपको अंदर नहीं आने दिया। ओ my dog, oh my dog. और ये मैं पुतिन से पूछूंगा।
हाँ, पुतिन।
अब modi जी के बारे में सब लोग जानते हैं। वैसे तो मेरा मानना है आज के समय में कि बाईस, इक्कीसवीं शताब्दी का जो समय चल रहा है, जिसमें हम तीसरे दशक में हैं, उसमें जो मई का महीना है उसमें मैं ये कह सकता हूँ एक बात कि हिंदुस्तान में सिर्फ चार राजनेता ऐसे हैं जो शराब नहीं पीते, बाकी सारे के सारे राजनेता शराब, शबाब, कबाब, मुर्गा, मुर्गी सब खाते हैं।
सब खाते जी जरा।
अब आपका जो सवाल है वाजिब बड़ा है कि आपने कहा कि भाई महंगाई की वजह से देश में आग लगी हुई है, तो आग तो कुदरत ने भी लगा रखी है। इकतालीस डिग्री टेम्परेचर है, बिजली आ नहीं रही, कोयला मिल नहीं रहा।
दो सौ दो सौ साल का रिकॉर्ड टूट रहा है।
बिल्कुल जी, बिल्कुल। अब आप देखिए महंगाई का ये हाल है कि अमर उजाला ने खबर छापी कल, एक सर्वे किया उन्होंने महंगाई पर, तो उसमें उन्होंने एक औरत का वक्तव्य छापा है।
जी।
उसने कहा जी पहले मैं दिन में दो दफ़ा खाना बनाती थी, हर औरत बनाती है सुबह और शाम को, कहती है गैस के रेट बढ़ गए हैं तो मैं एक टाइम खाना बनाती हूँ और उसे उठा के रख देती हूँ ताकि आधी जो है सिलेंडर मेरा बच जाए और एक महीने की जगह दो महीने चल जाए। और यही खबर जो है आज के नवभारत टाइम्स में दिल्ली ने छापी है कि लोगों ने सिलेंडर भरवाना बंद कर दिया है। अब वो क्या करते हैं, लकड़ी बीन लेते हैं, रद्दी जला लेते हैं, खाना बना लेते हैं। और देश में यह हाल हो गया है कि एक कहावत है कि पत्थर बांधकर पेट पर सोना।
जी जी जी, कहावत जी जी जी।
आपने सुना है ना कहावत, गांव में है कि अगर भूख लग रही है, आदमी के पास कुछ नहीं है, तो तो वो पत्थर लिया और उसे तहमत से बांध लिया या अपना जो गमछा होता है उसे बांध लिया और सो गए, ताकि पेट को भूख ना लगे, पेट को एहसास हो गया हाँ पत्थर बांध कर सोना।
कहावत है, पत्थर बांध ले, पत्थर बमछा, जी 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 जी, भूख नहीं, यानी पत्थर बांध दी पेट में।
तो modi सरकार ने हमें आदिम युग में ले जाने में पूरी कोई कसर नहीं छोड़ी है।
अच्छा, जो पुराना है ऋषि मुनियों का।
अब पुराना भाई समझिए, जब बिजली नहीं आएगी तो आप क्या करेंगे, चकमक पत्थर लेंगे और कट कट करके वो जब उसकी चिंगारी निकलेगी तो उससे आग जलेगी।
हाँ हाँ
गैस का सिलेंडर है नहीं तो चकमक से जब आग जलेगी तो उस पर आप मांस भूनेंगे या खाना बनाएंगे। तो आप आदिम युग में पहुंच गए ना, पाषाण युग जिसे हम बोलते हैं।
जी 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 जी।
तो modi जी ने एक तो देश को पाषाण युग की याद दिला दी है, और एक तरह से समझिए हम जो कहते हैं कि भारत पहले सोने की चिड़िया था और हमारे जो गोल्डन एज है वो निकल गई। तो गोल्डन एज यही थी जब ना पहनने की, कपड़े पहनने की चिंता होती थी, ना जो है बाल कटवाने की चिंता होती थी, ना शैम्पू या लेवेंडर की ज़रूरत होती थी। तब आदमी जो है पहले शिकार करता था, शिकार उसका लग गया हाथ में तो वो चकमक पत्थर उसने बजाए दो, आग लगी तो उससे उसने भूना और खा लिया और हाथ पहुँचे और सो गया। तो किसी चीज़ का डर नहीं।
न चोरी के डर, न चकारी के डर।
तो modi जी ने अर्थव्यवस्था को उस मोड़ पर ला के रख दिया है जहाँ पर आर्थिक गतिविधियों की संभावनाएं जीरो हो गई हैं। अभी अभी जो है जैसे आप देखें कि जो डॉलर का रेट है, रुपये के जो हम कहते हैं, तो डॉलर आज जो है सतहत्तर रुपये बयालीस पैसे का हो गया है। यह अभूतपूर्व व्यवस्था है। आज तक के हिंदुस्तान में डॉलर जो है सतहत्तर रुपये बयालीस पैसे नहीं हुआ, ये modi जी ने किया है। और इसके लिए modi जी को देश के लोगों को खड़े होकर जो है कहना चाहिए सब चंगासी, सब चंगासी, सब चंगासी, हम नंगासी, तुम नंगासी। तो ये व्यवस्था इस देश में आज के समय हो गई।
modi जी ताली बजवा रहे हैं विदेशों में।
ताली तो इसलिए अभी भी वो अंधभक्त आए कि मैं देख रहा था बड़ा अच्छा कि एक अंधभक्त की मोटरसाइकिल का पेट्रोल ख़त्म हो गया तो वो बेचारा झंडा भी लगा रखा है उसने bjp का और गमछा भी पहन रखा है विश्व हिंदू परिषद का, और वो उसको घसीटते हुए ले जा रहा है। तो एक ट्रैक्टर पे जो है किसान जा रहा था, उसने कहा भाई तेरी मोटरसाइकिल का पेट्रोल कैसे ख़त्म हो गया? कहता क्यों नहीं हो सकता? कहता तूने bjp का झंडा लगा रखा है तो कैसे ख़त्म हो सकता है? तो ये समझिए कि उस मजाक को भी लोग जो है अब मजाक नहीं समझते। तो मैं कल हिटलर की आत्मकथा पढ़ रहा था, तो उसमें कहता है लोगों को डफर बना दो।
हिटलर ने कहा है माइन कैफ में 1921 में, आज हम 2022 में 101 साल पहले, कि लोगों को डफर बना दो और इतना डफर बना दो कि वो बुद्धि का इस्तेमाल करना भूल जाएं और ये समझें कि हमें जो है दुश्मनों को ठीक करना है, चाहे इसके लिए हमें भूखा रहना पड़े, नंगा रहना पड़े, हमें खाना ना मिले, हम जो है जानवर से बदतर जीवन जिएं।
जी जी जी।
और आप समझिए हिटलर जो काम नहीं कर पाया वो 101 साल बाद modi जी ने हिंदुस्तान में कर दिया। इतने लोग डफर हो गए हैं कि मैं कई बार कई लोगों के पास जाता हूँ तो उनके पास जाओ तो जाते ही वो बात क्या करेंगे, चाय पानी की बात नहीं करेंगे, देश के मौसम की बात नहीं करेंगे। सबसे आसान काम होता है, एक कहावत है अंग्रेजी की कि मौसम पे आप कभी भी बात कर सकते हैं और किसी से भी कर सकते हैं, वहीं से बात शुरू हो जाएगी।
हाँ, कभी भी। और शुरू वही वहीं से बड़ी गर्मी पड़ रही रविंदर जी, बड़ी गर्मी पड़ रही है।
अनजान आदमी से भी, बड़ी गर्मी पड़ रही है, बड़ी सर्दी पड़ रही है, देखो बरसात हो रही है, तो इससे एक आपका एक बातचीत का मुद्दा बन जाता है।
हाँ, मुद्दा बनता है। हाँ।
लेकिन लोग इस पर बात नहीं करते। लोग कहेंगे कि मुल्ले जो है ईद मना रहे हैं। <laughs> बताइए भाई, ईद आ गई तो मना रहे हैं तो तुम्हें क्या चिंता है, वो अजान दे रहे हैं।
मुल्ले ईद मना अजान दे रहे मुल्ले।
देखो हमने उनके सिलेंडर, वो क्या कहते हैं, उनके लाउड स्पीकर उतरवा दिए।
हाँ,
सिलेंडर की बात नहीं करेंगे, लाउड स्पीकर की बात करेंगे। जैसे लाउड स्पीकर बड़ी ज़रूरी चीज़ है, सिलेंडर ज़रूरी चीज़ नहीं है।
उनको उतरवा
पेट्रोल के दाम की बात नहीं करते, खाने के तेल के दाम की बात नहीं करते, अनाज की कीमत बढ़ गई है उसकी बात नहीं करते लोग, बसों का किराया बढ़ गया उसकी बात नहीं करते, हवाई जहाज़ का किराया बढ़ गया उसकी बात नहीं करेंगे, एल आई सी बिक रही है उसकी बात नहीं करेंगे। सिर्फ एक ही बात करेंगे, कैसे मुसलमानों को
हंस हंस बिक गया, पवन हंस बिक गया।
पवन हंस को भेज दिया, यानी दस हज़ार करोड़ की कंपनी दो ग्यारह करोड़ रुपए में बिक गई और उस पर कोई बात नहीं करेंगे।
हाँ।
सिर्फ एक ही बात करेंगे कि भाई हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान। तो मैं कल एक के पास गया, मैंने कहा भाई तुम हिंदू मुसलमान हमेशा करते रहते हो, इससे कोई फुर्सत नहीं मिलती तुम्हें? <laughs> कहते फुर्सत मिलती है ना। मैंने कब? कहते जब संडास जाते हैं, नहाते हैं, जब हम जो है खाना खाते हैं तब फुर्सत मिल जाती है। मैंने तब भी क्या करो कि ढूंढा करो इसमें कौन सी सब्जी जो मुसलमान है, कौन सी सब्जी हिंदू है, कौन सी रोटी और चावल ये हिंदू है मुसलमान है का है का है। मैंने चावल तो तुम्हें खाने बंद कर देने चाहिए। कहते क्यों? मैंने कहा शांति का प्रतीक है, सफ़ेद रंग का है। <laughs> तो पूरा देश जो है modi जी ने सारा जो राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक जो हम लोगों का विचार विमर्श है वो सिर्फ हिंदू मुसलमान पे लाके खड़ा कर दिया। और खड़ा इसलिए किया है, इसके पीछे इनकी मंशा है ताकि अब महंगाई की बात ना करें। अभी डब्ल्यू एच ओ ने कहा कि हिंदुस्तान में जो कोरोना काल है उसमें सैंतालीस दशमलव चालीस हज़ार करोड़ चालीस हज़ार लोग मरे
मरे, हाँ।
और ये आंकड़ा चालीस लाख लोगों का ज़्यादा है। तो भारत सरकार ने क्या किया, जो डब्ल्यू एच ओ की हर बात को, यानी कोई ट्वीट भी आ जाता तो दिखाते थे modi जी की प्रशंसा की है डब्ल्यू एच ओ ने।
हम्म।
डब्ल्यू एच ओ ने कहा हिंदुस्तान में कोरोना काल में भारत ने चालीस लाख मौत का आंकड़ा छुपा लिया है।
छुपा लिया कहा।
तो अभी जो है स्वास्थ्य मंत्रियों का सम्मेलन हुआ दो दिन पहले, सबने जो है डब्ल्यू एच ओ को गाली दी, कहा इनके आंकड़े झूठे हैं, इनका तरीका गलत है, इनकी सारी बात गलत है, ये देश को बदनाम कर रहे हैं, चालीस लाख लोग नहीं मरे। जबकि सच्चाई ये है कि जब यूपी के चुनाव हो रहे थे उस समय जो मतदाता सूची में लोग थे जिन्होंने वोट दिया, तो उन्नीस सौ दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में यूपी में पंद्रह पॉइंट टू परसेंट पंद्रह पॉइंट टू करोड़ वोटर थे, पंद्रह पॉइंट टू करोड़ वोटर थे यूपी के, और जब 2022 के चुनाव हुए अभी विधानसभा के, उसमें वोटरों की संख्या कम हो गई।
जी।
उसमें वोटरों की संख्या जो है चौदह करोड़ अस्सी लाख रह गई। तो चालीस लाख तो यूपी के वोटर खत्म हो गए। और वो खत्म इसलिए नहीं हुए कि उनके नाम कट गए, वो इतने खत्म हुए वो कोरोना में मर गए। यानी ये हमारे आंकड़े बता रहे हैं यूपी के, और अगर आप चुनाव आयोग से आंकड़े लेंगे मतदाता सूची के तो पता चलेगा एक करोड़ लोग मर गए हैं देश में, जो जनसंख्या के हिसाब से बढ़ने चाहिए थे वो नहीं बढ़े। और इसीलिए जो लेटेस्ट डाटा आया कल, जिसमें उन्होंने कहा है हिंदुस्तान के लोगों की फर्टिलिटी कम हो गई है, लोग कम पैदा हो रहे हैं, जनसंख्या अनुपात बिगड़ गया है, हिंदुओं में माइनस थर्टी वन परसेंट कमी आ रही है और मुसलमानों में माइनस चवालीस परसेंट, यानी सबसे ज़्यादा कमी मुसलमानों में आ रही है। तो इन सब बातों से पता चलता है कि इन चीज़ों पर बहस ना हो, इसलिए हिंदू मुसलमान करते हैं ताकि आप असली मुद्दों से भटके रहें।
हकीकत ये है, लेकिन हम कई और मुद्दों में उलझाया जाता है। इसी के साथ हम आपसे लेते हैं विदा, अगले अंक में फिर हाजिर होंगे, तब तक के दीजिए इजाज़त।